तो जल्दी से कलास को शेयर करके और लाइक करो पुरन हंडेड प्लस लाइक पहुचाओ पहले दोसो लाइक भाईये कलास चलेगी एक गंटे में पढ़ाऊंगा दिमाग पकाऊंगा नोचूंगा अपने आपको आप लोगों की कोई जिम्मेदारी नहीं होती है क्या होती है ना आप फ्री में पढ़ रहे हो घर बेटे पढ़ रहे हो बाबू तो कर दो ना इतना सा करना है इसमें कोई बहुत बड़ी मांग थोड़ी है कि तुम्हें पैसे जमा करना है पैमेंट करना है सबसे बड़ी समस् कि आप लोग क्लास को सेर कर दो जल्दी से सभी सेर कर दो एक एक बच्चा जब तक सेर नहीं करेगा और लाइक नहीं करेगा तब तक मैं शुरू नहीं करूंगा और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का जो टॉपिक है मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर इसको तुम छोड़ कि गए ना तो आज समझ लो फिन नाइंत में दिक्कत बड़ी बारी है जब इसे सभी सेर कर दो एक एक बच्चा जब तब तब खेयर करते हुँ और उसके बाद फिर आगे बढ़ता हूं ठीक है क्योंकि यह कुछ कि अलग तरह के भी प्रांडी आ जाते हैं जो 24 गंटा फोन करते हैं इनको चाहिए कि हर समय बात हुआ हो गया सभी करदें कोई नहीं बचाँ सभी कर दिये भाई अभी तो question 4 अच्छा 2.2 में question 4 अभी बचा है अच्छा बच्चा ठीक ठीक बहुत अच्छा धन्यमाद याद दिलाए कौन है यह यह महानात्मा कौन थी भाई जो याद दिलाया मनोज यादो ठीक है मनोज जी मैं उसको ही पहले बता देता हूं चलो सेस्पल पर मिये बाद में बताओंगा पहले 2.2 का question number 4 कर लो ठीक है कि देखता हूं अधा मिनट और जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें और बिना सब्सक्राइब करें आप कमेंट नहीं कर पाओगे इसलिए आप तुरंट सब्सक्राइब करो फटा फट देर नहीं करो हो गए 200 पहुंचाना है 200 पहुंचाना है वह जाएंगे बस सिंपल सा है देखो तुम्हें कुछ टेंसर नहीं लेना है कि 200 कई से आएंगे कहां से आएंगे के सभी जितने भी बच्चें अपने वट सके गृूप में सेयर कर दो तो applied we देक दो कोई ठेकन को देखेगाऊ किक तो सीखना हर किसी की क्या होती है य अ करतर में शीखने की कोई उम्र भी नहीं होती है तो चलिए सुरू करते हैं नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PBR स्टडी में तो बच्चों आज आप पढ़ेंगे क्लास नाइंध की एंसी आइट मैथमेटिक्स और इसके पहले हम लोगोंने 2.2 लगभग कंपलीट क बचा है उस कुश्चन को हम लोग करेंगे जो बचा हुआ कुश्चन है उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे 2.3 सेजफल परमिये पहुचे बच्चे कमेंट कर रहे हैं उनमें आदित्य कुमार है राहुल कुमार है राहुल बाबु भी है भैरों राम गेमिंग रूपेस प्र प्रिया पंडे दर्सन और रोहिच चौहन अभजीत आयूस प्रियंका दूबे दी हिमांसु पर्मा प्रियंका दूबे प्रितम विश्वास और बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं माफी चाहते हैं सबका नाम नहीं ले सकते हैं चली हम अपने टॉपिक पर आगे बढ़ते हैं तो बच्चों सेस्फल पर्मी हम लोग पढ़ेंगे लेकिन उसके पहले एकसरसाइज 2.2 का यह कुश्चन नंबर 4 छूट जा रहा तो चलो ठीक है ओके बेरी गुड चलो तो 2.2 का जो कुश्चन 4 था वो क्या कहता था चलो पढ़ते हैं 2.2 का कुश्चन नंबर 4 आप लोग किताब में देखो अपने सभी देखो कह रहा है कि निमनलिखित इस्थितियों में से परतेक इस्थिती में बहुपद का सून्यक ग्याद कीजिए क्या करना बच्चा सून्यक कल में बताया नहीं था इसको क्या बताया था नहीं बताया सायत कुछ बत्चे बोल रहे हैं चलो देखो ठीक है तो कुईस्टन नंबर 4 है भाईया बाबू यह तो इसका क्या करना में सून्यक ग्याद करना है क्या निकालना है सून्यक सून्यक को इंगलिस में बोलते है जीरो आफ पॉलिनॉमियल मतलब इस पॉलिनॉमियल के जीरो करने हमें जो सीवेसी बाले हैं उनके में लिखा होगा फाइंड जीरो आफ फालूविंग पॉलिनॉमियल ऐसे कुछ लिखा होगा इंगलिस में मिलता जूलता तो पहला जो दिया है वह पॉलिनॉमियल कौन सी बला है देखो का दिया पहला पी आफ एक्स एक्स प्लस फाइब तो इसके क्या करने हमें जीरो फाइंड करने है मतलब सून्यक निकालने है तो बच्चा सून्यक निकालने के लिए हम क्या करेंगे पी आफ एक्स जो दिया है उसे जीरो के बराबर करेंगे ठीक है जीरो के बराबर करके इसके क्या निका लेंगे दिंगे सुन्यक निकाल नेगे तो कि यहां के बाद हम इधर करेंगे चुमकि नीचे जलता है तो इसको जीरो के बराबर करें का मतलब है कि ये सब्सक्प्लस 5 क्या होगा जीरो के बराबर होगा तो यहां से दिआन्यicos कमान सब्सक्राइब Y कुछ समझ रहे हो कि नहीं पढ़ने आयो नहां कोई नटंकी थोड़ी हो रही है पढ़ लो यह तो भाग जाओ तुरंट भाग जाओ मैं सीधा सीधा बोल रहा हूं बुरा लगे तो लगे लेकिन सिर्फ पढ़ने वाले बच्चे रहें कि जिनको पढ़ना है दिल से मतलब इम मैं साथ ले लो मैं इसमें थोड़ा सापको और एक लाइन कर देता हूं वो क्या है समझ लो इसके पीछे वाला जो कुष्चन आप देख रहे थे उसमें इनका जीरो दिया गया था आपको सिद्ध करना था कि इन्हें सत्यापित कीजिए यह दिये गए पॉलिनोमियल के नि इसमें रखते थे अगर सुनने आ जाता था तो लिखते थे कि एक्स की जो बैलू दी गई है उसको इक्वेशन में पूट करने पर पॉलिनोमियल में पूट करने पर जीरो आ रहा है आता ही इसका सुन्यक है करते थे ना तो बच्चा हो इसको एक बार चलो इदर और हमने इसका जो सुन्यक निकाला है वो माइनस पांच निकाला है क्या निकाला है मैनस पांच निकाला है तो यहां पर समझो माइनस पांच निकाला है तो अगर हम यहां पर माइनस पांच रखे कहां पर पी आफ यक्स की जगह पर नहीं केवल एक्स की जगह पर अगर हम कि जगह पर माइनस पांच रखें तो ये जीरो आना चाहिए सब तो बच्चा ये ऐसे हो जाएगा माइनस का 5 प्लस का 5 इकल क्या जाएगा जीरो कि नाम के लिए परेसान और इसको लेलो नोट कर लो इसका कोई मतलब नहीं था इसको मैं आपको केवल संतुष्टी के लिए करवाया कि आप समझ जाओ इसका मतलब क्या है जो बच्चे पीछे का कुष्टन नहीं देखे हैं चैनल पर वो कलास है कल वाली वो देख लें बेटा दूवे जी, नाम लेके जो कमेंट कर रहे हो ना किसी का यहां पर जालाउ नहीं है किसी का नाम कोई लेके कमेंट नहीं करेंग अब इसे शुरूप से बॉय तक वच्छी क form 거Time नहीं करेंगे रहे पूरी तरह से कडाई के साथ है पढ़ाई होगी पढ़ाई के साथ साथ तुम लोग की कुटाई भी जरूरी है लेकिन यहां कुटाई का तातपर है कि तुम बलाक कर दिये जाओगे बस अब आफ-लाइन कलास होती तो वो भी सेवा मिलती अनलाइन में वो सेवा करने का मौका तो मिलता नहीं है और बिना उस सेवा के तुम्हा सफाई कर्मी बनेगा नाला में यहां तक कचड़ा में गुश गुश के नली साफ करेगा समझ लो बहुत बड़ी बात बता रहा हो दिमाग से सोच लो अभी तुम नाइन्थ में पढ़ रहे हो तुमारा भविस से आगे बचा है तुम ही में से कलास में एक कलास में सो बच् डेके कमेंड कऱ्ा वो क्या करेगा व उसी काम में आएगा समझ लो तो अब तुम अभी सोच लो तो में सभाय कर्मी बनना है है या फिर जिलेक मालिक बनना है कुछ बड़ा करना है मैं उसी अधार पर बढ़ो जाहें चलो यहां बोहुत तो कॉ Bi-लेग कि जो पॉचिश का P of X equal X minus 5 यह दिया है इसमें क्या निकालना है आपको इसमें आपको क्या निकालना है सुन्यक निकालना है सुन्यक का मतलब होता बच्चा 0 निकालने के लिए क्या करते हैं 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 बता है इसको 0 के बराबर करते हैं P of X को 0 के बराबर करते हैं P of X बराबर क्या करेंगे 0 तो P of X का मान कितना है इसका मान कितना है X-5 नो एक्स-5 बरावर क्या करोगे जीरो एक्स कमांद क्या यह पांच आएगा देखो मैं दो लाइन में इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास यगा नहीं है नहीं तो तुम सोचो आई से करना इसे नहीं करना इसको नीचे एक तरफ करते जाना है एक मिनट रुको में इत है चलो ठीक है अब समझ लो इसको में थोड़ा बिस्तार से एक ही जगा लगा कि दिखा देता हूं मुझे कंफ्यूजन हो रहा है कुछ बच्चे ऐसे नोट कर लेते हैं और वो सोचते हैं कि मुझे ऐसे ही करना तो बेटा ऐसे नहीं करना अगर तुम्हारी काप किताब में जगा है तो इसको एक ही लाइन में करना है तो ज्यादा अच्छा लगेगा ठीक है है नितीस बेटा पर लो सिर्फ पढ़ लोगा से चलो देखो कुष्टन यहां पर मैं इसी का पार्ट दूसरा फिर से करवा रहा हूं हमें क्या निकालना इसमें सुन्यक निकालना यह बात तुम याद रखना सुन्यक निकालना है मतलब 0 हाइंड़ यह जीरो आफ गिवें पॉलिनॉमयल तो सीकंड है पी आफ यक्स एक्वल एक्स माइनस फाइव यह दिया है अब यहां पर जगा है तो यहां पर बनने का काम तो पी आफ यक्स इक्वल 0 के बराबर करेंगे तो बेटा यह मतलब यह हु कि समझी यह 5 क्या है इस भावुपद का क्या है सुन्यक है वच्छे तो यह फरकार से भावुपद नहीं है है कि दूइपद नश्य नहीं दूइपद बोल सकते हो कि बैनोमिल न पापड़, न निकुल, तुम नाम लेके कमेंट कर रहो न दो नाम लेकर कमेंट कर रों यह पढ़ लो बता रहा हूं बार-बार आपका राहूल यह सुभे रे सात बजे कलाश चलती हैं नहीं दिख पाए हो तो चैनल पे है जाके बाद में देख लेना चरपटा रहे हो प्ले के बाद में देख लेना अभी आज के लिए है लेकिन सबसे पहले कौन बताता है सटर्डे को कल टेस्ट होगा और कल 200 रूपए का सर्प्राइज होगा जो बच्चा तीन कुष्टन अधितम कर लेका दस में से उसे 200 का सर्प्राइज मिलेगा तुरंत याद रखना जितना पढ़ाया हूं उसी में से पूछा जाएगा बहुत चोट चोटा कोईश्टन होगा और हाँ हम कुछ नया प्लान भी बना रहें तुम लोग की काफी चैख होने वाला भी कि समझ रहो ना भी होने वाला पलान भी डेकिन उसमें कंडीशन होगी कि तुम्हें अपने आंसर एक निस्टिट टाइम दे दिया जाएगा कोईश्टन लिख दिलीव माइनस पाच बता रहें और लीडर गेमिंग डॉन को भी कि तुम लोग का अलग अलगा उत्तर आरा सब का एक एख तर अए गड़ तै या गैसा मैं कि इसको क्या करना इसका सून्यक निकालक है सिपसी बोर्ट वाला किया समझे गा इसका जीरो análile निकाल कंदकरò U-p board, arcon board, mp board वाले सानेगे, इसका सून्यग निकालना है, सीबसी वालों के लिए इसका 0 निकालना है, वहीं इंगलिस में बोलेंगे 0, so find the 0 of this binomial, polynomial नहीं है, दो पन है इसमें तो इसको हम क्या करते हैं बच्चा यह 0 के बराबर करते हैं, यह तो करते हैं, तो इस कमान क्या ह यह लाकि इदर पटक दो ना इसमें दो एक्स प्लस पांच इक्वल जीरो यहां पे-जीरो कम एक्स कमान निकालो यह चैप इधर जाएंगे तो माइनस में हो जाएंगे और यह दद्दा इनके इनके नीचे अगलटक जाएंगे बस होईगा माइनस पांच बटा दो इस करेक्ट मैंनस फाइप पांट टू इच करेक्ट अंसर मुझे जादा इधर नहीं लिखना चाहिए मुझे ग्यान हो रहा है मुझे उतर जादा लिखना चाहिए जिससे मैं यहां कम से कम ऐसे खड़ा तो हो सकूं लग कुछ समझ में आ रहा है रादे स्याम मातो बिटा जो भी नए बच्चे अभी जुड़े हैं बाबु कलास को लाइक कर दो जिससे कि आपको अगली कलास भी मिल सके और आप बिल्कुल फ्री पड़ सको घर बैठे ठीक है एक बात बता दें आप सभी बच्चे टेली गराम चैनल अगर जोइन कियर होगे तो डेली उस पर लिंक बेजी जाती है जब कलास सुरू होती है वाटसब की सुविधा नहीं बच्चों माफी चाहते हैं हमारे पास तीन लाक बच्चे हैं वाटसब में 256 लोग जुड़ते हैं तो हम कितना गुरूप बनाएं वाटसब वाल चैनल और मुबाईल यशार चैनल खेटाऊ सहलो जानते होगे तैनल पतो उना मेंट ञाम हथा हैं तो पने। के बगल वाली बटन दबानी है बस F10 एक परकार से भाई हमारे में तो ऐसा ही होता है डेल में मालूम नहीं है और सम्में लगबाग ऐसा ही सम्में होता है कि इस स्क्रीन साट ले लिया करो बाद में नोट कर लिया करो कि हो गया सब का कल्पना बैभो यादो गेमिंग ठीक है बेटा बहुत अच्छे बेरी गुड चलिए परीतिविस कर्मा पर्दीप चंद्रकांत पाठक चेतन ठीक है बेटा वकूर आलम निकल लो यहां से तुम्हारे लाइक नहीं है फढ़ाई वड़ाई तुम्हारे बस का नहीं है चाओ तुम नहीं पढ़पाओगे यह का क्यों का नहीं प्रेसेगए के हो तुम्हारा कोई क्यों लेगा बै कुछ करो कुछ बनोई जिससे तुमारा नंबर लोग मांगे पूणए डूने आप देखते हो मोधी का नंबर कोई पा जाया बताओ परधानमंत्री ओ सकते हैं आई परधानमंत्री सफेसें पासकते हो क्यूंकि हम इतन देला हमें लोगं दो जोड़ी हैं। हम अपना नमबर देदें हम परिसान हो जाएं। और यह देखो। इतना नमबर दे रहा है। इसका बता है। यही अंतर ही। समझ रहा है है। यह नंबर देने के लिए परिसाने कोई लही नीरा नंबर कुछ करो कुछ बनो जिससे लोग तुम्हारा नंबर मांगें तुम खुदे दिये पड़े हो चलो अगला कि इसलिए मैं समझाता हूं रोज समझाता हूं रोज बताता हूं पढ़ लो इसको क्या करना है इसमें आप लोग बताओ देखे सबसे पहले कौन बताता है जल्दी बताओ इसका पॉलिनोमियल का जीरो क्या आएगा जैसे मैंने बताया था वैसे ट्राई करो कितना आएगा बाई अब मैंने बताओंगा अगले इक्सरसाइज पर चलते हैं तुम लोग कर लेना सब अब सब कर लेना मैं नहीं बताओंगा ठीक है अब 2.3 स्टार्ट कर रहा हूं ठीक है अब इनों दूबे उसको फोन करके गाली दें क्या हां बिल्कुल दो तुम लोग मैं बोल रहा हूं दो ठीक है सब लोग जो नंबर आप अब से मैं पिन कर दूंगा जिसका नंबर आएगा उपर कमेंट में वह रचेगा नहीं ठीक है चलो आपकी याने दो हाँ नंबर दो सभी लोग नंबर दो चलो दो जो नंबर देना सब का नंबर ले लो खुब गरिया उसको जी वरके दूबारा ना करें वह पढ़ने लिखने आयों नहीं देखो यहां पर समझो इसको क्या करना है इसमें जीरो फाइंड करना है तो हम लोग पहले इसको क्या करेंगे पीजरो को बराबर करते हैं और इसका बलू जो हुआ यह ढिया है comes हमाइनस डिया है इसको पूइर चेहरो बराबर करों तो ईक अप गएतीन चैनल जांग को गया है कि छलो लीकलो फटाफलेक्ष लो सिवम कुमार प्रिया सर्मा बहुत अच्छे रादे सया मातो बेरी गूड बहुत अच्छे भाई इनका लेलो नंबर सभी लोग तो रोह feature ॉहान का ये ऐकाफी परिशाण यंका नंबर लेलो देखो पिन कर दिया हूं उपर रोहे चावानका नंबर लेलो सभी लोगि को सुनाना जरूर अगर नंबर सही होगा तो क्योंकि यह काफी परेसान है सुनने के लिए उत्साहित है नंबर ले लो उपर दिया गया है चलो और किसी का कोई सवाल बेटा देखो मैं बार बार रिक्वेश्ट कर रहा हूं कोई अपना नंबर कमेंट ना करो किसी को डिश्टब ना करो ठीक है यह को डिलीट कर दिया कि चलो अगला कि अब तुम लोग कि मैंना अच्छी बेज़ती करूंगा चलो करो तीन एक्स इसको कर लोगे अब इसमें तो मुझे नहीं लगता कि कुछ बहुत बड़ी बात है इसका कोई आंसर बताए कितना आएगा अब सभी बच्चे कर लेंगे तो बच्चा यह चैप्टर खतम होता है कोश्चन 4 के जितने बच्चे पार्ट हैं सब कर लेना जैसे मैं अब हैम सबस् хват P Biz तक किया है वैसे इसमें के ऑभी आइक पांच है सिर्फ एक पांच बचाँ है कर लेना बस हो घ्रीघ한 अए एक ही यह ऑ और बचा है तो चलो अब नया पार्ट करते हैं ठीक है बच्चा नया पाइड़िज्टार्ट करते हैं चलो को है चले सुरू करें अगला नेक्स्ट आप लोग हीदिंग डालो सेश्फल पर्मियन टेटिंग डालो सेश्फल पर्मियन लिख लिए इंगलिष में deste पर मिये को reminder theorem बोलते हैं क्या बोलते हैं reminder theorem तो एक मिनिट मैं application का लिंक पिन कर दे रहा हूं आप लोग PBR study app download कर लेना जिनको पूरा complete class इकठा करना है उन्हें मिल जाएगी ठीक है समझ रहो ना कि नहीं अच्छा एक बात बताओ जितना अब तक पढ़ाया गया आपको समझ में आया देखो सिर्फ और सिर्फ मैं जल्दी जल्दी पढ़ा दूं यहीं बहुत बड़ी बात नहीं है आप लोग यह बताओ आपको कुछ समझ में आया कि जितना मैंने नेक्स्ट मतलब अगला क्या है 2.3 जो भी कंसेप्ट है वह सेशफ़ परमिये पर दिपेंड है तो सबसे पहले हमें सेशफ़ परमिये पढ़ना होगा सेशफ़ परमिये पढ़ने के बाद ही हम आगे कुछ इसमें कर पाएंगे ठीक है अभीनों दूबे पढ़ाई कर लो बच्छा अच्छी बात है पढ़ाई कर लो बात्ची संडे को करते हैं संडे को आना हम सिर्फ बात्चीत करेंगे संडे को पढ़ाई नहीं करवाते हैं सिर्फ बात करेंगे आप लोग से बस संडे को नहीं अप्लिकेशन में फ्री कलास भी है पेड़ वाली भी है जो तुम चाहोगे वो मिलेगी अप्लिकेशन में पूरा कई तरह की सुग्धा है एक बार डाउनलोड करके ट्राई करना फिर मुझे बताना जैसा है एक बार डाउनलोड करके ट्राई करना फिर मुझे बताना अब शेस्फल पर्मिये यह क्या है जानते हो कि नहीं यह बता कौन-कौन इसको जानता है रिमाइंडर थेवर्म रिमाइंडर थेवर्म क्या है जानते हो देखिए जैसे हम लोग भाग करते हैं तो हम लोग को मालूम है उसमें क्या क्या आता है भाग करने पर भाजक होता है जिसमें भाग किया जाता है वो भाच्य होता है कि आपक्र दाओ झापक है नेन गपने मुख्छ और जो जाता है नीचे वह नहीं होता है त्टा ऐस्सफल होता है लाला राम चौदरी आपक्लिकेशन मेंक्न सब्सक्राइब कि आप प्सक्रbal CP उसमें कई चीजह फिर नाज उंडेखो फ्री प्हयर पेड़ करना चलो देखो समझो तो सेजफल पर्मिये के बारे में अगर हम बात करें तो आप लोग यह जानते हो कि नहीं का होता यह कि यह यह सुने हो कि नहीं एक मिनिट रुको लिखने दो पहले भाज्य बराबर लिखो भाज्य बराबर भाज्य गुड़े भागफल और धन सेख्स भाज्य का मतलब होता डिवीडियंड भाज्य का मतलब होता है डिवाईजर और भागफल मतलब कॉसियंट एंड रिमाइंडर प्लस कर देते हैं ठीक है समझ रहो ना तो बच्चा इसमें क्या करना है हमें समझो यहां से हमें इसका कंसेप्ट समझना है कि आखिर यह सेस्पल परमिय क्या है तो आप इसको लिख लो तो उसके बाद फिर हम आपको आगे लिखवाते हैं इसका मुख्य क्या चीज है जो आपको समझना है वो चीज नहीं वो लोग खोल लें अपनी बुक में पेज नंबर 46 पेज नंबर 46 खोल लिजिए जितने भी बच्चे किताब लिये हैं NCRT की चाहे सीबेसी बोर्ड के हो यूपी बोर्ड के हो बिहार बोर्ड एंपी बोर्ड जारखंट बोर्ड केरल करनाटक पस्चिम बंगल कहीं से भी हो आप NCRT बुक लिये हो तो पेज नंबर 46 खोलो पेज नंबर 46 पर आपको सेज़्फल परमिये दिख रहा है रीमेंडर फ्हे रहम दिख रहा है सीबेसी वालों में दिख रहा बच्चा की नहीं हां एक 42 पे भी तुम्हें दिया होगा लेकिन वो नहीं है 42 पे जो दिया है वहां से कहानी शुरू होती है वहां से इसाल जोड़ा आगे पीछे किसी किताब में होगा तो किसी में 46 48 में 42 में होगा डूण दो आगे पिछे शेजपल परमिये उसमें देखो लिखा गया है क्या लिखा मान लीजिए पी आफ ? मान लीजिये पी आफ ? क्यों आफ यक्स से भाग दिया जाता है किससे ? इसा माने लेने को तो कह रहा है कह रहा है कि मान लीजिए P of X को Q of X से भाग दिया जाता है नहीं X minus A से भाग दिया जाता है ऐसा बोल रहा है आगे कह रहा है तो भागफल Q of X होता है क्या होता है भागफल Q of X होता है तथा सेस्फल बचराय कहे रहा है कि वह आफ आर ये बता रहा है नो यही क्या है सेस्फल पर्मिये है नहीं मिल रहा है तूमको नहीं मिलेगा पढ़ने वाले बच्चें को मिलेगा यह ज swings ऑफयान रहा है इनको को नहीं तो यह पूरा इस्ट्रेक्चर है आपका रिमेंडर थेवरम का अभी मैं इसको थोड़ा सा यहां पे इसकी जो थेवरम है उसको आपको लिखके दिखाऊंगा मतलब सिद्ध करूंगा आप उसे देखना ध्यान से इसको इतना समझ लो ठीक है यह तो देशी भासा में समझने क कि लिए लाइन लिखा था उसको मिटा रहा हूं ह। है जो समझो इधर साइड में बढ़ें लौासचरों नहीं मिल रहा है वह भी केवल समझें केवल संंझें ुथा के किताभ के टेंशन में नहीं रहा है समझलो बस है जिनकी मुक्ह variety है उनके में मिल रहा होगा तेको यह हो गया है बेजजती हो गया वाई तो सौरी लेकिन सही हम बात है अफ्ले सभ पर लिख मैं इसने करना क्या हैं इंगलिस में लिखाओ कि इंडि में अज़ी में बताओ डिवीडियंट इक्वल डिवाइजर देखो अभी मैं हिंदी में लिखा था अभी यह मत कहना तुम की हिंदी वाला नहीं लिख रहे हो हिंदी वाला मैंने लिखा था मिटा दिया स्पेलिंग अगर आपना सही कर लेना अगर गड़बड होगा तो कि एंटी है प्लस रिमाइंडर अभी मैं हिंदी में लिखा था यहीं चीज अब मैं इंग्लिस में लिख रहा हूं आप लोगों ने नहीं लिखा था तो उसे लिख लो ठीक है तो बच्चा देखो आप इसे ह हुआ हैं रहे यहां पर आपको दिखा रहे हैसा का पूरा भयानक रूप समझो यहां से किople 75 सिकेंड में कमेंट रोख कंऊ एक बच्चा का नहीं तो यह लोग ना इतना तो जिनके पास किताब नहीं उनको अच्छे से समझ में नहीं हा रहा होगा किताब लिये हो तो पेज नंबर किसी में 42 है किसी 46 है वैसे 46 पर मैं बता रहा हूं जो मेन NCRT मुख NCRT उसमें पेज नंबर 46 पर दिया सेस्फल परमिये उसको खोल लो उसमें क्या कह रहा है मैं फिर से बोल रहा हूं अगर नहीं है तुम्हारे पास किताब तो लिख लो मैं जो बोल रहा हूं लिख लो आराम-ाराम से आगे क्या कह रहा है जब P of x को x-a से भाग दिया जाता है तो भागफल Q of x भागफल खोपड़िये तो आवा थे उपर ना यह आता है ताथा यह पिर और जो भी लिखाओ तुम्हारी किताब में सेस्फल आराम एक्स है तो सेस्फल यह नीचे आएग बचेगा ना और आफशने रोगा मिख्या है किया सेह वर आफ मिख्यों की यह पी यह थीक है राफ ये चैbes paLL had नीचे नहीं दिखे रहा है तह logo क्या करूं एक मिनट रूख को दिखा रहा हो चल अब दिriters में नीचे दिखा सेसपल क्या है Oops अरकानी क्या है तो हम क्या लिखेंगे dividian मतलब भाजो यह भाज्य भाजो को पकड़ के लाग पटका दिवैजर यह भाजक मतलब ही अलाक पटको है ये नौ नहीं है मैंने लिखा है एफार एप पल कि एफार एपल है भेएचनग वह त्सको तुम नौ लिख लो नौ नहीं है मतलब कान से सुनो दिमाग से समझो और हाथ से लिखो तभी चलेगा अगर तुम सिर्फ छापोगे त्मजा नहीं आएगा ठीक है अब क्या है प्लस कोईसियंट कितना आया है क्यों आफ एक्स और प्लस रिमाइंडर सेस्फल क्या है आराफ यह यह पूरी क्या है कहानी है अब चलो इसको पूरा हमें आपर आपको विस्तार से दिखाते हैं रजनीस कुछ समझ में आ रहा है बच्चा राहूल बाबू राजियू प्रकासन में भी 46 पर है ठीक है बहुत अच्छी बात है कि तुम्हारी किताब में मिल गया तुम खुश हो गया चलो अच्छा यह चाचा सुनो कलास तो नहीं लाइक कर रहे हो तुम लोग याद आ गया मुझे कमेडी सुने हो ना मुझे मेरा माली की आद आगया अचानक मुझे भी आद आगया कि तुम लाइक नहीं करे हो तो जल्दी सह लाइक कर दो सब्सक्राइब टाइम जादा है नहीं वेष्ट करने के लिए फट अफट फट लाइक कर दो तुरंत आगे बढ़ते हैं चलो आप इसमें हमें क्या करना है झाहा जहाँ पर एक से वहां वहां पर एम तु SPEAKER कर अदियु कि एतना्यासा है कर लग जाहां एक मतलब कोई वी गिंटी रखो एक मतलब कुछ भी A कोई मतलब अगर बोले तो पूर संख्या कुछ भी रख दो चलो देखो कैसे यहां पर अगर हम ए रखते हैं तो पी आफ ए इक्वल यह हो जाएगा बिटा से अंदर में समझो यह क्या आफ एक्स का मतलब क्या फले बता मुझे जल्दी बोलो थिग्ष पर ए रहे पोश्ठाग में यह वह जाएगा क्यू आफ ए प्लस आर आफ यहां पर ए मतलब यानि यक्स का मतलब ए ठीक है इतना समझ में आ रहा ना सबको प्लस ञेटThere लेकिन अलग से जोडा गया था ना तो यहां पर कहा कि वॉफ क्या था यह तो कि अलग की एक फांड सुन मुझे चलो बताओ क्या हो जाएगा एक्स माइनस ए अरे यार मतलब इतना देर से दिमाग नहीं काम कर रहा है भई यह भाजक यहां पर गुड़ा होता है सौरी वही मैं सोच रहा हूं कि यह जा कहा रहा है आप लोग भी काफी सोच रहा होंगे गलत-गलत पढ़ा रहा है अब हिंदी में लिखाता तो क्या लिखाता गोड़ा ही लिखा था था कि उसमें उसमें भी वही लेखा था प्लस नहींicky सोरी दोन स्टा थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है घ्रचा नहीं अ जैसे आगे जाओंगे तुरंद मालुम चल जाएगा चोए पाइद यह गड़ बढगो है क्या वाम यह स्ट DENNIS आपको गजो घृता पर जैसे समझ ड़िए गजीयर किसी के घर में घुछने लगो तो यहां सब्सक्त बंद गृचव किसी गर मीघुचव जाओगे तो ऐसे यह क्या होता डद जाते आके तो उन्हां यह तो क्या हो जाएगा आपका यह जीरो हो जाएगा इंटू क्यू आफ ए और प्लस आर तो फाइनल में इसका गुड़ा करोगे जीरो हो जाएगा किवल आर बचेगा यानि हम कह सकते हैं पी आफ एक कोल क्या बचेगा आर तो कुल मिला करके फाइनल आपका हो गया इसे लिख लो यही था सेस्फल प क्या था यह reminder theorem अब हम लोग इसी आधार पर question करेंगी किताब वाला लेकिन मुझे लग रहे है आज time नहीं बचेगा न किताब वाला question exercise 2.3 खोल लो मैं एक बता देता हूं उसी तरह से तुम लोग try करना फिर कल बता दूंगा ठीक है मनीशा सर्मा लाइफ लाइफ लाइन सूर्य वंसी तेजस्वी बहुत बहुत धन्यवाद रूबी दुबेदी हाजी बताइए आडर करिए इस्क्रीन साट ले लिए मैं मिटाओं इसे लीपूं की नहीं चलो देखो जैसे हल हो जाए वैसे स्क्रीन साट ले लिया करो तुरन देर ना किया करो और बाद में अराम से फुर्सत में बैठके एक एक अच्छर छापा करो क्योंकि यहां ज्यादा टाइम तो होता नहीं कि तुम छापो और मैं बैठा रहूं है तो बच्चा 2.3 खोल ल लिए हैं चाहे वह यूपी बोर्ड है सीबेसी बोर्ड है कोई भी बोर्ड है और कुछ तो बता रहे हैं कि राजीव परकासन में भी वहीप पेज है कि तो ठीक है 2.3 खोलो कि आदेस यादो बिटा पढ़ लो पर लो सब मिलेगा मिलेस कि कोई बघवान की का थोड़ी और कभी संख बजगा तुमको मिलेकर थोड़ा थोड़ा नहीं पड़े रहोगें तो कुछ ना मिलेगा समझ रहे हो ना मनोज सिंग ठीक है और अंगाबाद से हो तू वहीं बैठे रहा हो बोलो मत 2.3 देखिए बच्चा इसमें मतलब क्या है यह सेस्पल पर्मिय हम लोगों ने क्यों पढ़ा है पता है सेस्पल पर्मिय इसलिए पढ़ा है क्योंकि जो 2.3 का आपका पहला कुश्चन है थो पॉइंट थी का जो पहला कुश्चन है वो कह रहा कि यक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का स्कॉयर और प्लस यह तीन एक्स प्लस वन इसमें क्या कह रहा है कि निमनलिखित में से भाग देने पर सेस्फल गयात कीजिए मतलब फाइनल इसका यह है कि इसको भाग करना है किस से ए इनसे करना चच्चा शा से तीन का भाग 24 में कर लोगे आठ बार जाएगा तीन अठे चौबिस लेकिन यह बात बता मुझे इसमें से कितने बच्चे हैं जो इसका भाग इसमें कर लेंगे बोलो जो जो कर पाएंगे बोलो यास काजल हो जाएगा नितीश हीना साहू अखिलेश कुमार सोनू हो जाएगा परतीमा आपका भी हो जाएगा पिंटु बेटा हो जाएगा न कर लोगे कि नहीं कर पाओगे जैसे इसका तीन का भाग इसमें करोगे आठ बर जाएगा वैसे इसका भाग इसमें करना है देखो वो तो जाएगा कुछों लोग तो ऐसे कह दे रहे हैं हो जा क्या करना है बच्चा इसको बाक करना ही नहीं है। अब जो रिमांडर ठेउरम पढ़े हो ना सिको इसमें खकल देना है हमें भाग नू करना हैं भाग करेंगे तो बाडल लंबा जायेगे वह भी बता दे है कि यह से बनेगा है उधर यह दिख रहा है ना देखो एक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का स्क्वाइर प्लस तीन एक्स प्लस वन यह है ना इसमें भाग करने का यह मतलब है कि उपर आप एक्स का स्क्वाइर बाल ले जाओगे तो एक्स का क्यूब प्लस एक्स का कि राख लोगे क्या उतार लोगे वर से तुम 3x उतार लोगे हैं गलत है क्यूंच कि नी बदल रहा है और यहला भी Mus quarantine बदल राख तो कि गपैगा 2x का स्कुरूर बचेगा क्या बचे गजा जो कि स्क्रीख बचेगो बचेगा से बिल्कुल पलने नहीं प ça ुमांदारी से इसमें कितने होगों को यह समझ में आया मैंने जो किया दोस्टप अगर किसी को समझ में आया तो बच्चा लिखो हां ये यहisa कि यह लिखो जल्दी है समझ में किसी को समझ में आया तो ना लिखो पाने कुछ थोड़ा बहुत देखो यह तरीका काफी बड़ा हो जाता है काफी लेंथ्य हो जाता है ठीक है का बेटा सौरे क्या प्राब्लम है कुछ फ्रिस्टेर को सब साथ में इत् Иrieं तो यह थोड़ा सा तरीका बड़ा हो जाता है हमें टरीका करना ही नहीं है हमें क्या करना है सेस्फल पश्वागर करना कि आप नि अते ईसमें चोब갔 और इन्ती हो जाता में आधकांस बच्चों का गलत भी हो जाता है इसमें टाइम भी लगता ह। तो यह तरीका करनाari नहीं खिलक है कोई बात नहीं को नहीं सम presentation नहीं है क्योंकि तरीका यहां पे पर करना ये लेकिन चीकना जरूरी है चैप कहीना कहीं वह मतलए हुज ह को मान लेंगे क्या इसको हम मान लेंगे जो उपर दिया है उसको यह पहिला पद मान लेंगे उसको दूसरा मान लेंगे हां चलो तो हम इसको मान लेंगे P of X क्या मान लेंगे P of X मेन वाले कुण X का Q प्लस 3X का स्क्वाइर प्लस 3X प्लस 1 लिख लो आप लोग इसे इसको क्या मान लेंगे Q of X चुकि हमें इससे क्या करना है भाग देना है ठीक है अब सेस्पल परमिय क्या कहती है सेस्पल परमिय क्या कहती है बता मुझे सेस्पल परमिय अभी तुम निकाले हो P of क्या निकाले थे बराबर क्या रहा था अभी निकाले हो ना अभी अभी निकाले हो सभी सेस्पल परमिय से हमें क्या करना है कि वह आफ एक्स को जीरो के बराबर कर देना है यहां से हमें इसका क्या निकाल लेना है अभी अभी पढ़े हो 0 निकाल लेना तो आप लिखोगे यहां पर क्या लिखोगे आगे लिखो पड़ा पड़ लिखो लिखो चलो लिखो लिखो सेजफ़ पर मिए से सेस्फल पर्मिय से according to remainder theorem according to remainder theorem आब इदément में की तो आफ एक्स कमान एक्स प्लस वन है इक्वल जिरो ये answer नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि अभी ये मान तुम ले जाकर के main वाले में रखोगे ठीक है ? Main वाला का मतलब जो आपका पै आफ एक्स है तो यहां पर आप क्या रखोगे ? n देखो इसमें म différend इसमें पी आफ एक्स वालरे में तो जहां जहां युक्स है वहां वहां 1 हो जाएगा तो बच्चा हो यह माइनस 1 का कुई हों कि अ dutiesक्यों हुआ तो हैसा क्यों हुआ क्यों कि यह beyond PARKUND और पलस यह 3, और गुड़ा एक्स यक्स का मतलब माइनस वन और पलस वन इनको हल करना जो भी आएगा यह आपका क्या हो जायागा फाइनल हो जाएगा उधर थोड़ा कट रहा है तो मैं उसको कबर कर लेता हूं मैं थोड़ा से रुप जयाओ कैमरा में इ Cathar πो इसको समझा है मैं üç को टोड़ा मुझे चंड़ा करने सिस्य हां हाँ जलो समझना है आपको को से तो यह क्या हो जाएगा माइनस वनका कितना बार भी गुड़ा कर दो तुम क्या होगा Körper माइनस ऒनका कितना बार भी गुड़ा कर दो माइनस को माइनस ही होगा तो यह माइनस वन हो जाएगा और यह वन का स्कॉर करोगे प्लस हो जाएगा और यह तीन हो जाएगा और यह माइनस तीन प्लस वन प्लस प्लस जुड़ेगा बिटा तो यह माइनस का चार और प्लस का चार फाइनल में क्या आएगा जीरो आएगा क्या आएगा जीरो लिख लो इसको पूरा इतना लिख लो कोई दिक्कत नहीं है जल्दी से लिख लो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए किसी को कि थिक है सबको समझ में आजा काझल कमेंट आज अरहा थुम्हारा मैं क्या करूं तुम्हारा नामी बोलो की पढ़ा हूं काझल कमेंट आरहा है अब बताने किया चाहती हो कि मैं पढ़ा आउं yêu फिर आपका नामी वालू हमेशा लिख लो आप लोग स्क्रीन साट लेलो टाइम हो गया आज की कलास इंडो होने का कफी टाइम हो रहा बच्चों तो फिर किसी का कोई सवाल है कोई सिकायत है तो बताओ नहीं तो बंद करें कलास को आज थोड़ा चोटे हो जाएं हम आप सही लग रहा है ना इसक्रीन साट लेलो मेरी फोटो भी आजायागी अच्छी सी चलो कि इसक्रीन साट लो जल्दी कोई लियाग नहीं इतना देर जुक के खड़ा था तो देखो आज का यह कलास यहीं पर हो गया खतम आप लोग स्क्रीन साट लेलो हो गई पूरा बात खतम हो गई काम्या मौर्या दिख नहीं रहा है देखो बेटा तुम्हें चसमा बनवा लो अपने डैडी को बोलके आज में आएगा जब तुम रोज पढ़े तब ना इस अच्छा बनके बिना जाओ नहीं समझ में आएगा रोज पढ़ों के तब आएगा कि कहां बुकम पारा भई हमारे हां तो भी नहीं आया देखो पंखा भी नहीं गिर रहा है उन्दों बाचके रहना बुकम पाता है क्या करते हैं पता है कोई मजबूत और कोई टिकाऊ उसके चीज के नीचे छुपते हैं भागते नहीं है भागते नहीं है क्योंकि भागने में और बड़ा खत्रा है तो चले फिर आज का कलास बंद करते हैं आप लोग जल्दी से जनाप से जिला कॉनसा है एक बार कमेंड करोगे एक बार कमेंड करोगे क्योंकि मैं रोक दे नहीं कमेंट दूबारा आए लग-2 मिननट secured करह replicate यह बहुत जल्दी और यह ₹ 1 मिनट फोटा हो गया है मैं दो मिनट लगाने वाला था तो दो सिकंड हो गया थीक है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड राहूल आजमगड से हैं बहुत अच्छे बंटी सिंग बिहार से हैं भीना चतिसगड परियाग राज से आसुतोष सिंग बहुत अच्छे बेरी गुड नितीज गोपी यादो सोर्या चेतन और पंकच पाप जुगुरू रतन भाई है जैपुर अजस्थान से और इनका नाम है गांडा लाल बर्माजी यह अलिगड से हैं बहुत अच्छे इसमें तो देखो बड़ा मज़ा आता तुम लोग को भाई अपना जगा का नाम जिले का नाम बताने में दीपक उत्राखंड से हैं और एक दीपक और है जोकीराबरेली यूपी से हैं रेनु और एया यूपी से हैं क्रिष्णा चोधरी भाई माउ उत्र पर्देश से जुड़े हैं पंकज कुमार पांडे यूपी आजमगर से हैं कोमल मौर्रे आए इलहाबाद से ही हैं इलहाबाद से आपकी कलास भी चलती है संजीत कुमार साक्षी य्यादव कानपुर जिला से और कोई आनीवन भाहरएर और गेमिंग राजस्तान के बुंदी जिले से हैं अधीक्षा सर्मा अलीकडियूपी से अंस्छे कुमार ना लंदा भिहार से हैं ॐ το कमेंट आरा आपका सोनव यादव चत्रा से यह चत्रा क पूरे देश के जिनों के नाम नहीं मालूम है, क्योंकि बच्चे तो अर्थ जगा से होते हैं यह लेकिन लगबग में मालूम हो जाता है नागपुर से कौन है भाई नमन अजब सिंग भी परियाग राज से हैं कमाल यार अजब सिंग की गजब कहानी अब मेरी मुबाईल अच्छी लग रही है क्या देखो इसमें एक ठी कवर लगाया था खड़ू इस टाइप की वह बड़ी गंदी थी मैंने उसको निकाल दिया अच्छा लग रहे ना अब सुन्दर है नहीं नहीं लग रही ना कि कुछ बच्चे कमेंट करते हैं मैंने इस लिए निकाल देता हूं मêuजिए पोछ्ड़ 영화 को बता दू यह सामसंग का अब हमसे बच्चे कवी तिन कमेंट करते हैं तो हम चाल लाइन नफ्रत करते हैं तो सफी टो चाहिना का कोई भी डिवाइस हम उन्हीं और कुछी नगर से हैं ठीक है तो चलते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी को जिनका नाम नहीं ले बहुत-बहुत माफी चाहते हैं उनसे कल की कलास में नाम बोला जाएगा रोज आना सामको साथ बज़े से मैत पढ़ने के लिए और सुबह साथ बज़े साइंस तेलीगराम पे नाम है PBR study मतलब तुम्हें सिर्फ और सिर्फ टेलीगराम पे जा करके PVR इस पे से study लिख करके सर्च करना है चैनल मिल जाएगा राजकुमार सानी ठीक है पोको नहीं है बेटा सामसंग यहां सामसंग यहां थार्टीवान है यह उक्को पोको हमें नहीं माल हम अब तक कही है मर गए होते अगर आइसी मोबाइल लेते तो पता है यह इसी मोबाइल फट जाती जादा लोट बढ़ने पर जो गड़वा टाइब की हमारे मोबाइल में लगवाग बीच से पचीस हजार बच्चों के नमबर है वाटसप पे अब बताओ अगर पचीस ती बरसा यादो राधा प्रजापती ठीक है गुड़नाइट सबको गुड़नाइट बहुत बहुत धन्यवाद तो हां तेली गराम पे पीवीर स्टडी जोईन कर लेना एक बात और सुन लो जाते जाते आप सभी बच्चे पीवीर स्टडी 3.0 चनल भी सब्सक्राइब कर लेन बच्चा क्योंकि आपकी कलास आने वाली इसी चैनल पर चलने वाली है स्टूल बदल रहा है अगले महिने से इसी चैनल पर कलास चलेगी जहां देख रहो इस पर नहीं चलेगी तो अभी तुरंट जाके इसे सब्सक्राइब कर लो मैं लिंक दे देता हूं तब जाऊंगा क जल्दी से जाके तुरंट सब्सक्राइब कर लो बाबू क्योंकि यह आपका नाइन टेंथ वालों के लिए इस्पेसल चैनल है हमारी तरफ से जिसमें सिर्फ और सिर्फ नाइन और टेंथ के बच्चे जुड़ते हैं वो नाइन टेंथ वालों के लिए ही है गुरू का असिरबाद भाई बहुत दिन के बाद आ आप आरहे हो हां यह बहुत कहां चले गए जई आपके बिनंट कि अभी तुरंट सब्सक्राइब कर लेंगे और बाकी जिनको नहीं समझ में आगा कोई बात नहीं है कि मिलेंगे फिर कल की कलास में ठीक है तो बाए जैन मिलते हैं फिर कल थैंक यू ओके वैसे जैन ऐसे बोलते हैं आज